आपको पहले वीडियो में, दूसरे वीडियो में और आज आपका तिसरा वीडियो है पहले वीडियो में जन्रेशन आफ कम्पूटर के बारे में बताया दूसरे वीडियो में कम्पूटर सिस्टम के बारे में बताया और आज आपका जो वीडियो है वो लास्ट वीडियो है आज के बाद जो आपकी वीडियो आएगी वो प्रैक्टिकल आएगी यानिके आपको प्रैक्टिकल करने के लिए सारी उसकी नोड्स बनाने के लिए और प्रैक्टिकल भी करके आपको दिखाए जाएगा यानिके पहला एनलॉग, दूसरा दिजिटल और तीसरा हाइवेड, यह कंप्यूटर के तीन भाग है, सबसे पहले आप जानते हैं, अनलॉग कंप्यूटर किसे कहते हैं, आपको बता होगा कि अनलॉग मतलब होता है अनुमाल लगाना, कंप्यूटर मतलब संगड़, या लिके आयसा क मशीन जो केवल अनुमाल लगाता है, कोई कंफर्म वाइलूस हो लही करता, उससे हम लोग अनलॉग कहते हैं, यानि कि वह कंप्यूटर जो केवल फीजिकल क्वान्टिटी को सो करें, वह अनलॉग कंप्यूटर है, इस कंप्यूटर का प्रियोग हम जादातर चिकित्सा के में करते हैं, यानि कि जय दार हम इसे मेडिकल स्यंस में पुरियोब करते हैं, एक्जामबर के दतों, फर्मामिटर मे polishingn का नाम सुना होगा, जो मार्म को फार्मापती है. प्रेशर niemand आपती है, प्रेशन मशीन का नाम सुना होगा. जिससे हम दिल की ध्रकन की बारे में जाशते हैं कि क्या हमारी दिल का क्या प्रेशवर है क्या अनुमान है क्या उसकी कम्पन क्या handicap शिक है इसागी है तो शाहें अनुमान लगाए कोई कमफ हर्म्प वाइं दूसरा अप्शन है डिजिटल कम्पूटर, और दिजिटल कम्पू और दिजल के एक हमारा हाइबर कंप्यूटर तो कम्प्यूटर अनुमान भी लिगाता है । करता है दोनों का काम करे अनुमान भी लगाए और कालाती में हाइप्रेट को जैसे मैं आपको यहां पताया था यहां में एक ECG मशीन का जित्री किया था मैं यहां में इस मशीन का जित्री कर रहा हूँ ECG अब बोलत असर आपने के अनुलॉग है तुम्हें बता हूँ कि बहुत सारे ECG मशीने जो केवल अनुलॉग में आती है और बहुत सारे ECG मशीने जो अनुलॉग डिजित्र दोनों में आती है जैसे कि आप उग्जांपल के तौर पर देखिए यह जो आप घड़ी देख रहे है यह घड़ी जो है अनुलॉग कर लाएगे जिसमें पेंडूलर में सुई सामुमा बढ़ा लाएगे और जो नंबर वाली घड़ी है वो डिजित्र कर लाएगे लेकिन कुछ ऐसी घड़िया मार्केट में मेलती है जिसमें दोनों सिस्टम होता है सुई की दिखाई देती ह है और नंबर में सु होता है उसी तरह ECG मशिन भी डिजित्र अनलॉग दोनों रूप में आता है और यह जो आता है उसमें अनलॉग की सिस्टम होता है और डिजित्र वी होता है आप आप आई शीओ आल में जब जाएंगे तो आप दिखेंगे एक रेखा इस तरद्म ने ज तो एनलों लाईन है और जो गून वाई वे उस्तीप में चोंग कर रहा है तो दोन्वнов सिग्नलों को दिखा रहा है जन्रेट कर रहा है वो कौन सब्सेह को थे अनिके हाईब्स कंपूटर को परियोगे हम मेडिखल साइंसमे करते हैं चिक्षा के छेतर में करते हैं affen-style computer हो दिदीयल कंप्यूतर होता है वह चार प्रकार का है 8 पहले हैं 20 माइक्रों 2 मी किया hasi polsk पारेंट में आपको church anlam के बार मेंप्रेशन के बारे में वीडियो बता है जिसुनमें इन्पjam, योओंस अउन्ट की即कt शाओंगी उत दूमारन की के श्लड़ लाएंट पालिया प्रोशेसर होता क्या है मैं एक बार और बतायता हूं प्रोशेसर इस इसमाल चीप इडिज मेंट बाइ सिलिकॉन इस है मीलियन ट्रांजिस्टर गजिसमें लाखोर ट्रांजिस्टर लगे होते हैं और जिसका काम होता है देटा को काल्कुलेट करना देटा को कंप्रिजन करना और उसका रिजल्ट डिसीजन देना है यह हमारा प्रोशेसर पवलत है जो की हमारे माइक्रो कंप्यूटर में लगा है क्योंतरत को बदॉन से आते हैं कोड़ दूसरा आता है यज रात आता है मोट भूप पॉंटप पिडिये यह जो आप देख रहे हैं, यह सब माईक्रो कम्पूटर के अंदर कर आने वाले ही कम्पूटर हैं कि जसा कि आपके प्रकते हैं यह आपका डैक्डोप यह आपका Laptop तो आपके जब देखा है यह डैक्डोप आप 그ी बाद की बाद करें तो पॉम्टब जो आपका मोबाइल है स्मार्टफ़ून से कोई पॉम्टब बोलते हैं तो यह जो रिए केटेकरी देखने हुआ है सारी केटेकरी्व कीई किसंप्प्पुटर के अंदर वहता है अब बात करते हैं सीज्य क्रशक दूturn किति मीनि कंप्पुटर कींorigा तिस कंप्योटर का परियोवर डिजाइनिंग कोमपनियों में किया जाता है किस काम के लिए जो कामर्षिल और यह जो computer है वो computer या computer multi user है कौनसा है multi user यानि कि इस computer पे बहुत सारे worker एक साथ काम गरते हैं उसको mini computer को अब बात करते हैं हम लोग mainframe computer की कि यह mainframe क्या है या रुखेगा यह सारा digital computer का ही प्रकार है mainframe computer क्या है mainframe computer जो होता है वो micro computer और mini computer से जाला stronger होता है यानि कि mainframe computer का प्रियोग multi user multi tasking के लिए के जाता है कहाने काम अब यह है कि इसमें एक साथ कई सारे user अलग अपना कारे करते हैं और एक सर्वर में connected होते हैं उन्हें mainframe करते हैं इनका प्रियोग आप देख सकते हैं इस computer का बैंकों में करते हैं बड़े बड़े तर्मिनस में करते हैं सरकारी भागों में करते हैं चहांपर अब बात करते हैं लोग सुपर कम्प्यूटर की बात करें सुपर कम्प्यूटर की बात करें तो सुपर कम्प्यूटर का पर्यूप नुक्लियर साइंस जाड़ी के नाबिके भिग्ञान में होता है सुपर कम्प्यूटर का पर्यूटर की स्पीड की बात करें तो वह होता है यानि की फ्लोटीन पॉइंट ऑपर सेकेंड की गली से काम बता है इसकी हाड़वेर डिवाइस बहुत बड़ी-बड़ी होती है माइक्रो मिली मेंसें से बड़ी-बड़ी होती है दुनिया में सबसेट पहला सुपर कम्प्यूटर नाइन यानिक धालत का सुपर कम्प्यूटर यानिक हमारे इलीया का सुपर कम्प्यूटर का नाम परं 10,000 तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि ताइपस ऑफ कंप्यूटर मैंने आपको बताया कि there are three types of computer पहला आनलोग दूसरा डिजिक और और तीसरा आइप्रेश्ट फिर मैंने बताया है डिजिकल कंप्यूट के चार पतार होते हैं पहला माइक्रो दूसरा मीनी दूसरा मेंसर और चौर्णा सूपर आज के लिए मैं आपको इतना ही बताऊंगा इस वीडियो को ज्यादस लादा पार्डेक्शन जिससे कि आपके दिमान के पूरी स्राली जनकारी आपके दिमान के फिट वजाए कि यह है क्या फिर में इसकी नोर्स आपकी मॉबाइल के सेंटर अंदर पिडियर के रूप में जादा दिक्वत का सामने की ज़रत नहीं है आप बस जो दिया जारा है उसे अराम से लिखे अपने डोस्ते समझें समझ में आ रहा हो तो बीडियो देखें उसे रिटन के रूप में लिखना है जो मैं नोर्स पर ज़रा हूँ उससे लिखें है हाँ मैं आप एक बाह बता दूँ इससे पहले मैं आपको computer system component का video बना कर जो ब्रेया था उसका notes बने नहीं सेंट किया आपके प्राइच दूँगा और one day आपको मैं वीडियो सेंट कर दूँगा रेवला राता बस एक ही काम भी रहा है और आपके बहुत ही काम है बहुत-बहुत ही फूसरत है आज कोई काम नहीं है किसी जाना भी नहीं है कि दिक्कात एक माउसी किया थाला किया नाना किया जाना है कोई दिक्कात कि हमारे भारत देश का हाल बहुत ही धिरे-धिरे पूरे अस्तर पर जाना है वो तो खुदा की बहुत-बड़ी करिश्मा है कि हमारे जिला बलिया में किसी भी तरह की केस कोविट-90 की नहीं आई यानि करोना वारस में नहीं आई इसलिए मैं खुदा का बहुत-बड़ा और खुदा से मैं यहीं दुआ करता हूं के आगे भी इस तरह की कोई केस ना है लेकिन लगभग हमारे शुरूप में 150 बच्चे हैं मैं उन 150 बच्चों से दरख्वास करना चाहूंगा कि जो भारस सरकार के दुआरा लॉप डॉप डॉन लगाया गया है उसका जरूर्ल आप पारव बिना मतलब खेतों में जाना बिना मतलब 10 दोस्तों से मिलना बिना मतलब एक साथ जूट कर गपब लडाना हम तो लोगडाउन में हैं ऐसा बस फिल करना कि लोगडाउन में है और सारा लोगडाउन किसी को ना देखते हुए आपको लोगडाउन करना यानि कि गोवर्मेंट तो अपना काम कर रही है लेकि पबलिक अपना काम नहीं कर रही है इस बात का जरूर में ध्यान देना है। इसलिए गोर्मेंट जो कारी कर रही है वो हमारे लिए कर रही है ना कि अपने लिए कर रही है। तो हमें लोगडाउन का करना है। और पुरी कुहिस करने की तीन मई तक का जो डेट मिला है उसमें सब कुछ क्लियर हो जाए। और चार मई से लोग अपना कारे करना सुट दे। एक कारण है लोगडाउन बढ़ने का। आप एकर इस दिर लोगडाउन कर रहे हैं। उम्मीद थी कि 16 कारिक से 15 कारिक से हमारे मार्केट खुल जाएंगे, हमारे स्कूल खुल जाएंगे। क्यों नहीं खुले। नाखुल नेयग अतारण हैं, हम ने सही तरह से लौगडान ड़ी दिरना और वही इस्तिती बन जाए ली जब 3 मही तरह को लोगडान का पालण वही इस्तिती से नहीं करेंगे, 3 मही के बाद फिर बढ़ जाएगा, तो ऐसी इस्तिती ना आए, हम इसे अपने बल्या को ग्रीन को अपने किसी था विग्ष सर्फिस को कर सकते हैं तो हमारी बातों को जरूर माने अपने फैंदुर के सारे बड़ों का बात माने जो आपकी इस बात को नहीं मांग रहे हैं उन्हें भी आप शम्झाएं क्यूकि कभी कभी चोटे बहुत बड़ी बातिया कर देते हैं और बड आले वीडियो मिलेंगे तक तक के लिए बूर्बाइए